जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने वाले हैं क्लास टेंथ में जो हम लोग HM unsolved कर रहे हैं, जिसमें आज की इस वीडियो में हम लोग जो है स्टडी करने वाले हैं unsolved set 2023 set 3 EL। इसकी प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने set 1 और set 2 कंप्लीटली हम लोगों ने फिनिश कर लिया। अब इस वीडियो में जो है हम लोग दोनों के दोनों हम लोग मतलब, अ, दोनों खत्म कर चुके हैं। हम लोग आज सेट तीसरा जो है ना सेट 3 इसको हम लोग खत्म करने वाले हैं। आपको बता रहे हैं कि कंटिन्यू अगर अनसॉल्व को आप लोगों ने सातों सेट को आप लोगों ने सॉल्व कर लिया ना, तो बोर्ड एग्जाम में आप लोगों को अच्छे नंबर से लाने में कोई नहीं रोक सकता, कोई भी रोक नहीं सकता आप लोगों को अच्छे नंबर लाने के लिए। इसलिए आप लोग अच्छे से अच्छे तैयारी कीजिए, हम हैं आपके लिए। कोई भी डाउट हो शेयर कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है ला, laws of reflection are always true for. तो रिफ्लेक्शन हमेशा किसके लिए ट्रू होता है? तो आपको बता दें ओनली कॉन्केव मिरर के लिए। तो कॉन्केव मिरर, मिरर में भी हम लोग रिफ्लेक्शन हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कॉन्केव मिरर भी हमारे पास सही है। ओनली कॉन्वेक्स मिरर नहीं, इसके लिए भी सही है। ओनली प्लेन मिरर नहीं, इसके लिए भी रिफ्लेक्शन। तो कॉन्केव मिरर, कॉन, कॉन्केव मिरर हो चाहे कॉन्वेक्स हो चाहे प्लेन मिरर हो, तीनों मिरर में हम लोग रिफ्लेक्शन को हम लोग देख सकते हैं। तो हम लोग कहेंगे और ऑफ these यानी डी पार्ट जो हमारे पास राइट ऑप्शन है। मैग्नी, magnified virtual image of an object can be formed by. तो virtual image on an object, तो हम लोग बा-, जानते हैं कि वर्चुअल इमेज जो है ऑब्जेक्ट का कब बनता है, तो हम लोग जानते हैं जो जब कॉन्वेक्स मिरर हो, जब क्या हो कॉन्वेक्स मिरर हो। हाँ, कॉन्वेक्स लेंस तो करेंगे नहीं हम लोग। हम्म, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड में a material of a very large resistance in called as. तो उसकी जो रेसिस्टेंस है बहुत लार्ज है, इसका मतलब क्या है, रेसिस्टेंट अगर लार्ज हो तो करंट उसमें ना के बराबर है। इसका मतलब क्या है, वो इंसुलेटर ही तो है, क्योंकि इंसुलेटर क्या है जिसमें करंट ना हो, तो इंसुलेटर ही तो है। तो देख लेते हैं हम लोग, हाँ डी पार्ट जो ऑप्शन हमारे पास सही है इंसुलेटर। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 4, unit of electric power. Electric power की यूनिट क्या है, तो बाट जो है इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट है। बाट यूनिट, बाट जो है इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट है, यानी बी पार्ट हमारे पास राइट ऑप्शन है। If current flowing in an electric kettle is tripled, heat produced in the kettle will become. तो if current flowing in electric kettle is triple, तो ट्रिपल का मतलब है उसमें 9 टाइम्स कर लोगे आप लोग बिना किसी कहे सुने, तो आप लोग 9 टाइम्स कर लेना, तो मतलब हम लोग करेंगे सी पार्ट।
A person is unable to see distance object clearly, एक पर्सन जो है वो डिस्टेंस क्लियरली मतलब डिस्टेंस मतलब कोई दूर की जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है उसको क्लियर वो नहीं देख सकता है। डिफेक्ट इन आईज, तो उसके आँखों में कौन सा दोष है, कौन से डिफेक्ट है उनके आईज में, तो हम लोग बता दें कि नियर साइडनेस है, नियर साइडनेस। ये person unable to see distance object, तो वो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को देखने में वो उस-, उनकी जो आईज है वो अनेबल है, मतलब उसके आईज में कौन सा रोग है, तो हम लोग कहेंगे नियर साइडनेस है, नियर साइडनेस है। एंड, uh, क्वेश्चन नंबर 7 में है, if a concave mirror form real inverted and, uh, a very small image of a object then object should be situated. तो आपको बता दें कि एकदम पॉइंट ना के बराबर जब आपका इमेज बने तो कौन सा हमारे पास मिरर है, कॉनकेव मिरर। तो देखो कॉनकेव मिरर में हम लोग यू बनाते हैं कॉनकेव मिरर, तो ये हमारे पास कॉनकेव मिरर है जिसके आउटसाइड में पॉलिश करते हैं, उसे कहते हैं कॉनकेव मिरर। ये प्रिंसिपल एक्सिस है। जब हमारे पास जो ऑब्जेक्ट हो इन्फिनिटिव पर हो, कहाँ पर हो, इन्फिनिटिव पर, तो यहाँ से दो रेज निकलती है यूँ, दोनों के दोनों रेज जो है इसके पैरेलल में हो, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में हो यूँ। अब यहाँ पर होता है रिफ्लेक्शन, तो ये रिफ्लेक्शन होकर फोकस से होकर जाती है, ये रिफ्लेक्शन होकर फोकस से होकर जाती है, दोनों जहाँ पर मिलेंगे वहाँ पर बनेगा तुम्हारा इमेज। तो यहाँ पर इमेज देखो एकदम पॉइंट बन रहा है, है कि नहीं, इमेज बन रहा है एकदम पॉइंट। तो हम लोग कहेंगे कंडीशन हमारे पास, तो हम लोग ऑब्जेक्ट को, ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है एंड ये हमारे पास इमेज है, तो ऑब्जेक्ट को हम लोग कहाँ रखते हैं, ऑब्जेक्ट को रखना चाहिए एट इन्फिनिटी, यानी डी पार्ट हमारे पास सही है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 8 है, burning of a carbon in air to form carbon dioxide gas in an example. देखो कार्बन इन एयर, कार्बन को हम लोग एयर में हम लोग जला रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बना रहे हैं, मतलब यहाँ पर कार्बन और हम लोग क्या कर रहे हैं, कार्बन को जो है ऑक्सीजन में जलाकर हम लोग क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बना रहे हैं। मतलब देखो ये दोनों हमारे पास कॉम्बिनेशन में हो रहा है, तो हम लोग कॉम्बिनेशन का मतलब हमारे पास कौन सा रिएक्शन, हमारे पास कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, नहीं हमारे पास ए पार्ट जो है हमारे पास राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 9 में the gas, the gas liberated, uh, on reaction, on reaction of dilute sulphuric acid on zinc power is, तो the gas, the gas liberated on reaction a dilute sulphuric acid on zinc, तो जिंक हमेशा देखो, तो इस कंडीशन पहला ऑप्शन हमारे पास क्या है, एच टू, फिर O two, C L two, C O two, तो एच टू जो है हमारे पास राइट ऑप्शन है। The gas liberated on reaction of dilute, Sulphuric acid on zinc, तो सल्फ्यूरिक एसिड और जिंक की जब रिएक्शन कराएँगे ना हम लोग, तो देखो सल्फ्यूरिक एसिड तो H two S O four, इसके जो रिएक्शन है एच टू नहीं सॉरी जिंक मेटल के साथ कराएँगे, तो जिंक मेटल के साथ कराएँगे तो यहाँ पर जिंक जो है ये बनेगा Z N S O four, ठीक, प्लस एच टू, तो कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस निकल जाती है यहाँ से, तो हम लोग कहेंगे एच टू, तो कौन सा ऑप्शन हमारे पास राइट ऑप्शन है, तो फर्स्ट पार्ट जो हमारे पास राइट ऑप्शन है। Question number 10, at N T P normal temperature pressure, हाँ तो at N T P the non metal found in liquid from liquid from is, तो, तो N T normal temperature pressure पर अगर हम लोग किसी नॉन मेटल को हम लोग फाइंड लिक्विड, लिक्विड फॉर्म में हम लोग लेते हैं, तो क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन, तो ब्रोमीन है, तो ब्रोमीन जो हमारे पास राइट ऑप्शन है, यानी बी पार्ट हमारे पास राइट ऑप्शन है। 11 में the functional, the functional group in propanone, तो प्रोपेनॉल का फंक्शनल ग्रुप क्या है, तो प्रोपेनॉन तो आपको बता दे कि सी ओ जो है ये ऑन, सी ओ जो है ये जो ग्रुप है ये ऑन के लिए है, किसके लिए है, ऑन के लिए है, हाँ ऑन के लिए, तो सी जो है हमारे पास राइट ऑप्शन है। Match the compounds given in column A and column B, तो column A and column B को हम लोग मैचिंग कराएँगे, ठीक है, column A and column B को जो है हम लोग मैचिंग कराएँगे। देखो जरा कॉलम ए और कॉलम बी हमारे पास क्या-क्या गिवन है हमें, ठीक है, तो देखो column A and column B में हमारे पास क्या है, तो हम लोग कहेंगे ए एंड बी, ए में है एल्डिहाइड, ठीक, ए में क्या है हमारे पास एल्डिहाइड, और यहाँ पर है कैपिटल ए और यहाँ पर है स्मॉल ए। स्मॉल ए में हमारे पास क्या है, ट्रिपल सी है, तो 1 2 3, यहाँ पर हमारे पास सी ओ ओ एच है और यहाँ पर हमारे पास सभी में हमारे पास एच है, ठीक है, क्लियर। एंड हमारे पास बी में है एल्कीन, बी में है एल्कीन, एंड इधर जो है हमारे पास ट्रिपल सी है, 1 2 3, यहाँ पर सी एच ओ समूह ग्रुप है हमारे पास, एंड यहाँ पर एच एच है, ठीक, हमारे पास बॉन्डिंग 4 होनी चाहिए, एच एच है, एंड हमारे पास जो है और क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड, सी में है हमारे पास कार्बोक्सिलिक ठीक, कार्बोक्सिलिक एसिड। यहाँ पर हमारे पास है कि ट्रिपल सी है, वन टू थ्री, इसमें ब्रोमीन ग्रुप है एंड हमारे पास एच एच सभी कंपाउंड में है ना, ये जो कंपाउंड हमारे पास है इसमें सभी में हमारे पास इस प्रकार से कंपाउंड है हमारे पास। एंड हाइलो एल्केन, तो डी में है, डी में है हाइलो एल्केन एंड इसमें हमारे पास है, इसमें है one two triple bond C H and यहाँ पर एच, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच। अब इसको जब हम लोग मैचिंग कराएँगे तो मैचिंग जब कराएँगे तो एल्डिहाइड, एल्डिहाइड के लिए हमारे पास कौन सा ग्रुप होना चाहिए, C H O. C H O को हम लोग कहते हैं अल या एल्डिहाइड। तो इस हम लोग मिला लेंगे, हम लोग राइट कर लेंगे ए को बी से, तो हम लोग कहेंगे ए एंड बी, ठीक, ए एंड बी। एंड हमारे पास बी को, बी जो है एल्कीन, एल्कीन के लिए नहीं एल्काइन, एल्काइन के लिए हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। ट्रिपल बॉन्ड को हम लोग क्या कहते हैं, आइन, ठीक, एल्काइन। तो हम लोग जो है बी को मैचिंग करा देंगे डी से, तो बी मैचिंग करा देंगे डी से। एंड हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड, तो कार्बोक्सिलिक मतलब ओइक, ओइक कहाँ पर है हमारे पास, ये हमारे पास ओइक है, तो हम लोग सी को, सी को मैच कराएँगे ए से, तो सी मैचिंग ए, सी को मैचिंग कराएँगे ए से। एंड डी, डी जो है हमारे पास है हाइलो एल्केन, तो एल्केन देखो, अ, जैसे ब्रोमीन हो, फ्लोरी, ब्रोमीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रो, देखो फिर से बताता आपको, अ, fluorine, chlorine, bromine and iodine, ये सब एल्कीन है, ये सब जो है हाइलो है, ठीक है, हाइलो, इस सबको हाइलो कहते हैं। Fluorine, chlorine, bromine and iodine, इसको हाइलो कहते हैं। तो इसको हम लोग यहाँ से मैचिंग करा देंगे, यानी डी मैचिंग कराएँगे हम लोग, उम, सी से। तो हम लोग जो है, हम लोग कहेंगे कि हमारे पास ऑप्शन कौन सा सही है हमारे पास, जो डी, तो डी ऑप्शन जो है हमारे पास ये राइट है। तो कौन सा ऑप्शन राइट है हमारे पास, डी ऑप्शन जो है ये राइट है। एंड क्वेश्चन नंबर है हमारे पास thirteen, valency of carbon atoms is, तो कार्बन एटम्स की वैलेंसी कितनी होती है, four, four, one two three four, one two three four. Carbon की हमेशा जो वैलेंसी होनी चाहिए फोर होनी चाहिए, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर जो है fourteen, the biological process by which harmful product, product are removed from body is called. जो बॉडी से रिमूव्ड हो जाए उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सट्रेशन। एक्सट्रेशन मतलब जो भी बॉडी से हम लोग निकाल देते हैं ना, जैसे हम लोग, अ, स्वीप के द्वारा, स्वीप मतलब पसीने के द्वारा जो निकालते हैं हम लोग, इसके बाद वेस्ट मटेरियल जो शरीर से हम लोग निकाल देते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम लोग एक्सट्रेशन है। And question number 15, which one of the following process does not occur during, occur during यानी हम लोग which one of the following process, कौन से प्रोसेस को हम लोग फॉलो करते हैं does not occur during photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस में हम लोग कौन सा हमारे पास देखो पहला ऑप्शन है absorption of light energy by chlorophyll, आ, दूसरा है हमारे पास है कन्वर्वेशन, कन्वर्वेशन, कन्वर्जेशन, कन्वर्सन, हाँ, conversion of light energy into chemical energy, reduction of CO two into carbon, क्या लिखा carbohydrate, and break, break down of glucose into pyruvic acid. तो हमारे पास जो राइट ऑप्शन है D, break down of glucose into pyruvic acid. तो ग्लूकोज को हम लोग किसमें तोड़ते हैं, पायरुवेट में तोड़ते हैं। ग्लूकोज का हम लोग जो विखंडन है, जो ब्रेक डाउन है, वो किसमें करते हैं, पायरुवेट में करते हैं हम लोग, ठीक है, फोटोसिंथेसिस में। एंड क्वेश्चन नंबर 16 में the small gap between two adjacent neurons is termed as, तो न्यूरॉन, दो, दो न्यूरॉन होते हैं ना, न्यूरॉन, तो न्यूरॉन के बीच जो हमारे पास जो जुड़े होते हैं ना दोनों, तो हम लोग उसको सिनेप्स कहते हैं। जैसे न्यूरॉन्स की ये हमारे पास, न्यूरॉन्स की ये हमारे पास सेंटर है ना, न्यूरॉन स्ट्रक्चर आपको याद है ना, टोटल स्ट्रक्चर नहीं बना रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो चेन की तरह है, इनके बीच जो खाली खाली जो हमारे पास, अ, ये जो हमारे पास गैपिंग है, इस गैपिंग को हम लोग क्या कहते हैं, सिनेप्स। तो सिनेप्स कहते हैं, ठीक है, टर्म, अ, न्यूरॉन्स, हाँ, बिटवीन दो, तो इन दोनों के बीच में जो हमारे पास होता है उसको कहते हैं सिनेप्स, यानी हम लोग कहेंगे हमारे पास बी ऑप्शन सही है। And in which of the following plants has Mendel, तो मेंडल ने किस प्लांट्स पर अपना प्रयोग एक्सपेरिमेंट किया था, तो, तो कई बार पूछे, आप लोग रट चुके हो इसको, तो बताने की जरूरत भी नहीं है, पी, ठीक है, तो पी ऑप्शन सही कर लेना, पी, पी पर इन्होंने पी के जो प्लांट है इसी पर अपना एक्सपेरिमेंट किया था मेंडल ने। एंड क्वेश्चन नंबर जो 18 है, in which of the following plants are flowers unsexual, तो इन विच तो आपको बता दें कि, अ, जो सिंगल सेक्सुअल्स में है ना, नहीं फ्लावरिंग फ्लावर अनस ना यूनिसेक्सुअल, जो यूनिसेक्सुअल में है ये पपाया ही है, तो पहला ऑप्शन हमारे पास जो है ये राइट है। And question number 19, copper T its copper T fitted which part of female reproduct reproductive reproduced, फिर से समझो, कॉपर टी जो है, अ, लूप कॉपर टी के बारे में हम बता चुके हैं आपको कि हम लोग जो है, जो, अ, फीमेल है, फीमेल की जो हम लोग कहाँ लगाते हैं फीमेल में, मैं, ये तो पूछा है, हाँ, which part of the female reproductive system, तो ऑप्शन हमारे पास क्या है, ऑप्शन हमारे पास है ओवरी में नहीं लगाएँगे हम लोग, ओविडक्ट में नहीं लगाएँगे हम लोग, एंड यूटर, यूट्रस, हाँ यूट्रस में लगाते हैं हम लोग, और बैगनी बैगनी में नहीं लगाते हम लोग, हाँ तो बैगिना में नहीं लगाते हम लोग, यूट्रस में लगाते हैं हम लोग।
यूट्रस, जहाँ पर, अ, चाइल्ड्स जो है न्यू बॉर्न्स जहाँ पर बनते हैं, ठीक है, बच्चे जहाँ उत्पन्न होते हैं, गर्भाशय जिसे कहते हैं हम लोग, गर्भ, वहाँ पर हम लोग यूट्रस को मतलब उसी कहते हैं, वहाँ पर ही हम लोग कॉपर टी लगाते हैं, गर्भाशय, ठीक, यूट्रस, यूट्रस। क्वेश्चन नंबर 20 में है, which of the following statement is not true about, about fermentation, ठीक। तो यहाँ पर है पहला ऑप्शन है this occurs in the absence of oxygen, no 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 no, this generally occur in yeast, no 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 no, in this process pyruvate, no no, pyruvate acid change to CO2, this process completes in mitochondria, it's right answer mitochondria. And question number हमारे पास सेकेंड पार्ट में है, मतलब पार्ट बी है, descriptive questions, write draw, write down any two of two application of a convex mirror, draw ray diagram from image formation by a concave mirror when the object in between infinitive and center of curvature and in between focus and pole mirror. देखो इसके लिए आप लोग जो हैं, हाँ, सबसे पहली बात तो हमारे पास है, अ, हम लोग कहेंगे कि जो हमारे पास आंसर, तो आंसर 1, तो हम लोग कहेंगे आंसर 1, तो आंसर 1 में क्या है, आंसर 1 में है write down any two application of convex mirror. तो कॉन्वेक्स मिरर का एप्लीकेशन हम लोग किसमें करते हैं, एक तो सेविंग करने में करते हैं, सेविंग, सेविंग का मतलब जानते हो हम लोग बियर्ड वगैरह जो है हमारे, इसको मस्टर्ड जो है इसको हटाने के लिए सेविंग करने में हम लोग, अ, जो है कॉन्वेक्स मिरर का हम लोग यूज़ करते हैं। अ, और जो है हम लोग कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ करते हैं, जो डॉक्टर है, डॉक्टर जो, अ, आईज नोज ईयर इसके जो ट्रीटमेंट है इसमें डॉक्टर जो है यूज़ करते हैं इसमें, हाँ। एंड, अ, यहाँ पर रे डायग्राम बनाएँगे हम लोग, रे डायग्राम जो है, रे डायग्राम हम लोग इधर बनाते हैं, तो हम लोग लिखेंगे आंसर, आंसर 1, ठीक, उधर नहीं कर रहे इधर ही कर दे रहे हम, आंसर 1। तो हमारे पास ऑब्जेक्ट कहाँ कहाँ होनी चाहिए, ऑब्जेक्ट जो है in between infinite, infinity and centre of curvature. तो हमारे पास कौन सा मिरर है, हमारे पास कॉनकेव मिरर। तो कॉनकेव मिरर किसे कहते हैं, कॉनकेव मिरर जो कि हमारे पास जिसके आउटसाइड में हम लोग पॉलिश करेंगे उसे कहते हैं कॉनकेव मिरर। और एंड ये कॉनकेव मिरर में है प्रिंसिपल एक्सिस, ये हमारे पास पोल है, ये एम एन जो है ये डोर है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग, अ, मान लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारे पास फोकस है एंड यहाँ पर curvature of, uh, centre of curvature है हमारे पास, हाँ। एंड हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो कर्वेचर एंड इन्फिनिटिव, मान लो यहाँ पर इन्फिनिटिव है, इन दोनों के बिटवीन में यानी बीच में हमारे पास जो है ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट हम लोग ए एंड बी से इसको लिख रहे हैं एंड ओ हमारे पास ऑब्जेक्ट है। एंड ऑब्जेक्ट से दो रेज हम लोग ले जाते हैं ऑब्जेक्ट से, ठीक।
हर ऑब्जेक्ट से दो ही रेज निकलती हैं यूँ, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में हो, फिर वो रेज रिफ्लेक्शन के बाद किससे होकर जाती है, वो रेज जो है फिर फोकस से होकर जाती है। और एक रेज जो है किससे होकर जाती है, एक रेज जो है हमारे पास सेंटर से होकर जाती है, कर्वेचर ऑफ सेंटर। हाँ, एंड यहाँ पर चाहे कर्वेचर ऑफ सेंटर से ले जाओ एंड फोकस ले जाओ, अगर फोकस से हम लोग ले जाते हैं तो फिर यू कर देंगे, तो फोकस से ना लेकर हम लोग कर्वेचर ऑफ सेंटर से ले जाते हैं यू। हाँ, कर्वेचर ऑफ सेंटर से ले जाते हैं। तो जब कर्वेचर ऑफ सेंटर से ले जाएँगे तो ये यूँ चली जाएगी यहाँ से, फिर ये जो है हमारे पास U A dash and B dash जो है ये हमारे पास इमेज बनेगा, ठीक। तो इमेज तो हम लोग देख पा रहे हैं कि जो स्मॉल में बन रहा है ना। एंड हमारे पास है in between focus and pole mirror, तो फोकस एंड पोल के हम लोग बिटवीन में हम लोग रखेंगे आपकी बार। तो ये हमारे पास जो है, ये हमारे पास कॉनकेव मिरर है एंड ये हमारे पास है पोल, ये हमारे पास है फोकस, ये हमारे पास है सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड ये हमारे पास है एम एन। एंड यहाँ पर इन दोनों के बिटवीन में ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट से यू रेज निकल ले जाएँगे, एक हमारे पास रेज यूँ जाएँगी, ठीक, एंड वो एक रेज को यूँ ले जाएँगे, जो रेज यूँ जाएँगी वो रेज यूँ आ जाएँगी। और हम लोग देख पा रहे हैं ये दोनों रेज की जो डिस्टेंस है बढ़ती जा रही है, तो ज़िंदगी में कभी मिलने वाले तो है नहीं। तो इन दोनों रेज को हम लोग इस प्रकार से पीछे की ओर यानी बिहाइंड साइड में ले जाते हैं और देख पा रहे हैं कि यहाँ पर दोनों मिल रही है, यहाँ पर बनेगा हमारा इमेज। तो ए डैश और बी डैश जो है ये हमारे पास क्या है, इमेज, ठीक। इस प्रकार से हम लोग इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं और इसके यूजेस हमने बता दिया आपको। एंड, uh, क्वेश्चन नंबर हमारे पास है question number 2, what are the laws of reflection. तो आप लोग आंसर 2 लिखोगे, आंसर 2, हाँ क्या लिखोगे आप लोग आंसर 2। अब हेडिंग क्या डालोगे, what are the laws of refraction. तो laws of refraction, laws of refraction, ठीक है, रिफ्रैक्शन, ये हेडिंग डाल लेंगे हम लोग, हेडिंग मस्ट करता है हमेशा। लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन किसे कहते हैं?
तो देखो रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों में ही डिफरेंट है। तो लार्ज, लार्ज ऑफ रिफ्रैक्शन, तो कोई भी रेज हो, जैसे मान लो कि यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर, ठीक, यहाँ पर यूँ जो है हमारे पास एक कोई, ये दो मीडियन है, ठीक, यहाँ पर हम परपेंडिकुलर डाल देते पहले से ही। अब ये हमारे पास टू मीडियन है। सपोज करो कि ये मीडियम जो हमारे पास है ये हमारे पास कोल्ड मीडियम है, ठीक, एंड ये मीडियम जो है ये मीडियम हमारे पास हॉट मीडियम है। एंड यहाँ पर जब र-, जो लाइट की रेज आती है, जब कोल्ड मीडियम से हॉट मीडियम में आती है तो परपेंडिकुलर से डिस्टेंस में जाती है, दूर हट जाती है यूँ, ठीक। तो हम लोग कहेंगे रेज का, रेज का जो रेज होते हैं, रेज का अपने पथ से, अपने पाथ से हटना, थोड़ा सा हटना, उसे कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। क्या कहते हैं उसको, लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। तो जो लाइट की जो रेज है वो अपने पाथ से हल्का सा हटना, उसे लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन कहते हैं, ठीक है, क्लियर। एंड इसी में ही है हमारे पास कि an object of 3 centimetre is placed perpendicular to the principal axis of a convex lens. Convex lens, focal length of he lens 30 centimetre and distance of the object from lens 10 centimetre. Find the position, size and nature of the image. Can be observe this image on a screen. तो देखो यहाँ पर क्या है, इन्हें कहना है एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट जो है 3 centimetre is placed perpendicular to the principal axis. तो प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर में है 3 सेंटीमीटर, ठीक, 3 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर समझना आप लोग, इसको सॉल्यूशन देते हैं यहाँ पर। तो हम लोग कहेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है 3 सेंटीमीटर, तो ओ बराबर 3 सेंटीमीटर हम लोग कहेंगे इसको। एंड हमारे पास focal length the lens 30 centimetre distance, तो फोकल लेंथ यानी हम लोग कहेंगे यब जो है 30 centimetre, 30 centimetre distance object from the lens 10 centimetre position. तो हमारे पास यू जो है ये हमारे पास क्या है 10 सेंटीमीटर एंड we जो है हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर size and nature image can be observation this, image on a screen. तो यहाँ पर हम लोग जब इसको फार्मूला के फॉर्म में हम लोग लिखेंगे तो लेंस है ना, लेंस ही तो है, तो लेंस लेंस लेंस, हाँ कॉन्वेक्स लेंस है। तो one by F equals one by V minus one by U, formula हम लोग यूज़ करेंगे। इस फार्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पर one by thirty equals one by V minus one by minus ten, minus minus plus exchange कर लो, तो one by V equals one by thirty minus one by ten, तो वन बाई वी इक्वल्स हम लोग एलसीएम लेंगे थर्टी, तो थर्टी वन थर्टी और टेन थ्री जा थर्टी, हाँ, and one by V equals minus two by thirty, two one जा टू, ये फिफ्टीन, तो हम लोग कहेंगे तो v equals minus fifteen centimetre. तो v जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू ही तो है, तो v जो है हमारे पास क्या है minus thirteen centi, sorry minus fifteen centimetre. And जो हमारे पास फार्मूला एक हम लोग और यहाँ पर यूज करेंगे कि m equals minus v by u and I by O. तो यहाँ पर जो है हम लोग minus v by u equals I by O हम लोग फार्मूला यूज़ करेंगे। तो माइनस we, तो v की वैल्यू हमारे पास माइनस फिफ्टीन ऑलरेडी है और डिवाइडेड बाई यू, यू की वैल्यू जो है माइनस टेन है एंड हमारे पास आई जो है हम लोग फाइंड आउट करेंगे, ओ जो है थ्री है हमारे पास एंड माइनस माइनस प्लस फिर माइनस, तो fifteen by ten equals I by three and ये फाइव थ्री जा फाइव टू जा, तो हमारे पास ये हमारे पास I equals, I by three equals three by two, तो I equals nine by two, या फिर हम लोग कह सकते हैं I equals four point five centimetre. तो बस यही हम लोग जो है इसको फाइंड आउट कर लेंगे आई एंड ठीक। तो बस अब क्वेश्चन नंबर हम लोग करेंगे थ्री, तो थ्री में है, चलो इतने को पहले आप लोग शॉर्ट कर लो, फिर थ्री क्वेश्चन को करते हैं हम लोग। हाँ हम लोग जो है थ्री करेंगे। थ्री में क्या है, study of Ohm's law. Ohm's law जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है, कई बार पूछा भी जा रहा है। तो ओम्स लॉ क्या है, ये law in electricity that states that the Currents in a circuit equal to potential difference divided by the resistance of the circuit. ये इंपॉर्टेंट भी है और ये सिंपल जो हमारे पास सिंपल डेफिनेशन है वही हमने आपको लिख दिया है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि जो पोटेंशियल ऑफ जो आपके पास वोल्टेज है वो करंट के क्या होते हैं, करंट के या तो डिवाइडेड करो, ठीक है, या इक्वल टू पोटेंशियल में आप लोग करते हैं हम लोग, ठीक। तो आप लोग डिवाइड भी कर सकते होता नहीं, वोल्टेज एंड करंट के जो डिवाइड है वो किसके इक्वल्स है, रेसिस्टेंस के इक्वल्स है, यही ओम्स लॉ है, ये भी कह सकते हो आप लोग, हाँ। तो डिवाइडेड यानी वोल्टेज एंड करंट के डिवाइडेड को हम लोग रेजिस्टेंस कहते हैं, यही हमारे पास ओम्स का लॉ, ऐसे भी हम लोग कह सकते हो। या a law in electricity that the states that the current in a circuit equal to the potential difference divided by the resistance of the circuit. And इसमें आगे और भी क्वेश्चंस में हमें ऐड है, हम्म, कि mention any two factors which effect of the resistance of the wire. तो रेसिस्टेंस के दो भी फैक्टर्स हम बताएँगे, क्या है, लेंथ ऑफ द वायर। देखो the resistance of a wire directly proportional to the length of the wire, यानी आर जो आपके पास है प्रोपोर्शनल जो है एल के है। अगर हम लोग वायर की लेंथ को बढ़ाएँगे तो रेसिस्टेंस भी वहाँ पर बढ़ेगा, अगर वायर की लेंथ को कम करेंगे तो रेसिस्ट जो रेस-, जो आपके पास रेसिस्टेंस है ये भी कम होगा। अर्थात इसका सेकंड क्या है, the resistance of a wire is invertly, inversely proportional to the R A cross section of the wire. यानी हम लोग कह सकते हैं कि जो आपका रेसिस्टेंस है, रेसिस्टेंस जो है उसके एरिया के क्या होते हैं, प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। मतलब हम लोग इसको कह सकते हैं कि अगर हम लोग एरिया को बढ़ाएँगे तो ये प्रो-, जो रेसिस्टेंस है ये कम होगा, अगर एरिया को कम करेंगे तो रेसिस्टेंस जो है बढ़ेगा, ठीक है। ये हमारे पास है। एंड हमारे पास क्वेश्चंस आगे हैं, तो हमारे पास P गिवन है, V गिवन है, टाइम गिवन है, टाइम मिनट में है तो सेकेंड में हमने कन्वर्ट कर लिया। I हमसे पूछा जा रहा है और हमसे W पूछा जा रहा था, फार्मूला P बराबर वी आई एंड ये हमारे पास answer I and W equals हमारे पास वी आई टी एंड ये हमारे पास आंसर, ठीक। एंड इसी में क्वेश्चन आगे और भी है कि 4 नंबर में है mention any two properties of magnetic fields lines. तो मैग्नेटिक फील्ड्स के दो प्रॉपर्टीज बताएँगे। तो मैग्नेटिक फील्ड आपको पता है ना कि मैग्नेटिक फील्ड्स में जो है कि इनकी जो लाइंस है एन से निकलती है और यस पे एंट्री करती है, बट अंदर से जो है ये आउटसाइड है और इनसाइड में फिर वो यस से एन की ओर जाती है, ठीक है, यस से। और ये जो है कभी भी एक दूसरे को, ये जो हमारे पास ये लाइंस है कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती है, ठीक। तो हम लोग कहेंगे they never cross on another, कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती है। They flow from the south pole and the north pole, ये इनसाइड में साउथ से नॉर्थ की ओर जाती है, within the magnetic field and north pole to the south pole outside magnetic and outside से एन से एस की ओर जाती है, ठीक है। अब इसी में क्वेश्चन आगे और भी है कि मैक्सवेल के स्क्रू का जो रूल्स है क्या है। तो स्क्रू का रूल्स क्या है, अगर हम लोग मैक्सवेल के स्क्रू के रूल्स के अनुसार अगर हम लोग पेंचकस को इस प्रकार से हम लोग कैच करते हैं तो पेंच की जो नोक है जब यूँ घुमाते हैं तो ये जो नोक है ये करंट की डायरेक्शन में हो, करंट की डायरेक्शन में हो, और जो अंगूठा है, थंब है, थंब जो है ये मैग्नेटिक फील्ड की ओर हो, किधर की ओर, मैग्नेटिक फील्ड। स्क्रू के नियम के जो स्क्रू रूल्स है, स्क्रू रूल्स में हम लोग पेंचकस को यूँ कैच करते हैं कि नोक जो है, नोक जो है वो आपकी करंट जिधर फ्लो हो रही है, करंट फ्लो हो रही है उधर की ओर होनी चाहिए, एंड जो हमारा थंब है वो थंब होना चाहिए मैग्नेटिक फील्ड की ओर, ठीक है, यही है। तो हम लोग कहेंगे according to the Maxwell screw rules if a right handed screw is turn so that the, हम लोग राइट हैंड से कैच करेंगे, it moves forwards in the same direction as the convection current, its direction of radiation will give the direction of the magnetic field. ठीक, क्लियर हुआ ना। हम लोग जो है अपने राइट हैंड से कैच करेंगे इसे यूँ। एंड इसी के क्वेश्चन में आगे और भी है कि क्वेश्चन इसी में, इसी में, इसी में <laughs> भाई साहब कहाँ है, ये है। So uniform magnetic field in a given region, <coughs> तो हम लोग कहेंगे ये uniform magnetic field in a region is respect <coughs> represented by drawing parallel and equidistance lines are pointing in the same direction. Clear? अब हम लोग जो है इसका क्वेश्चन नंबर फोर के बाद what is hyper hyper metropia, list two cases with the help of ray diagram show, eye effect के लिए और करेक्शन ऑफ हाइपरमेट्रोपिया के लिए, ठीक है। चलो इतने को पहले आप लोग शॉर्ट कर लो। हाँ, अब देखो क्वेश्चन नंबर जो है हम लोग सॉल्व करेंगे, फोर का और है। हाँ, तो ध्यान रखना कि फोर के और में हमारे पास है कि what is hypermetropia. Hypermetropia क्या है, ये ऐसा डिसीज है ना, ऐसा रोग है ये कि जिसमें हम लोग जो है कि दूर की जो ऑब्जेक्ट है उसको तो देख सकते हैं, बट जो नियर की ऑब्जेक्ट है इसको नहीं देख सकते हैं, उसको कहते हैं हम लोग हाइपरमेट्रोपिया। हाँ, तो और इसमें क्या है कि list two cases with the help of ray diagram show, तो इसके रे डायग्राम शो करके दिखाओ। नंबर वन पे आई इफेक्ट पर, जब आई पर इफेक्ट हो, एंड नंबर सेकंड पे है करेक्शन ऑफ हाइपरमेट्रोपिया, करेक्शन करके बताओ। तो मतलब समझना पहले, सबसे पहले कि हाइपरमेट्रोपिया क्या है? हाइपोमेट hypermetropia means far sighted and it is where the image of a nearby object is formed behind the retina. तो जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है वो रेटिना के पीछे बनता है। मतलब समझना, जब हमारे पास केसेस वन है, केसेस वन में है क्या है, केसेस वन में है आई इफेक्ट, आई इफेक्ट। जब आई इफेक्ट हो तो उस कंडीशन में फॉर एग्जांपल ये जो है आई है, ठीक है, ये हमारे पास आई है एंड ये उठा हुआ जो भाग है, अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से दो रेज आती है, you raise आती है। हमारे आईज में कॉन्वेक्स लेंस होता है, ये कॉन्वेक्स लेंस। अब हमें जो है कौन सा हमारे पास, हमारे पास रोग है, हाइपरमेट्रोपिया है। इसके कंडीशन पर जब हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ से, यहाँ से जब इसका रिफ्लेक्शन होगा, रिफ्लेक्शन होने पर ये किरणें यू जाएंगी, ये किरणें यू जाएंगी और यहाँ पर रेटिना है तो इमेज यहाँ पर बनना चाहिए, बट यहाँ पर ना बनकर इमेज जो है यहाँ पर बन रहा है। इसका मतलब है कि हमारे आईज में प्रॉब्लम है। कौन सा प्रॉब्लम है? जब रेटिना के बिहाइंड में हमारा इमेज बने तो हमारी आईज में कौन सा प्रॉब्लम है? हाइपरमेट्रोपिया प्रॉब्लम है। अब इसको जो है हम लोग जब क्या है हमारे पास करेक्शन ऑफ हाइपरमेट्रोपिया, तो करेक्शन ऑफ हाइपरमेट्रोपिया, तो हम लोग यहाँ पर करेक्शन जब करेंगे तो यूं हमारे पास ये आईज है, ठीक है, ये हमारे पास आई है, इसको यू बना लेंगे, इसको यू बना लेंगे, सेम टू सेम तो बनाएंगे, ठीक। यू हमारे पास लेंस है, ठीक है, you lens है। अब हम लोग जो क्या करेंगे कि यहाँ पर हम लोग हाइपरमेट्रोपिया में हम लोग दूर की ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं, बट पा-, जो नियर की ऑब्जेक्ट है इसको देख नहीं सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हमारे जो आई है उसमें हम लोग कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे। तो जैसे ही हम लोग कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे तो कॉन्वेक्स लेंस का काम है ऑब्जेक्ट को नियर करना, यूं ऑब्जेक्ट को नियर करना। तो ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है, इस कंडीशन में यहाँ पर मान लो कि ये ऑब्जेक्ट है जिसको हम लोग क्लियर नहीं देख पा रहे। अब इसी ऑब्जेक्ट को क्लियर देख, देख लेंगे हम लोग, क्यों? क्योंकि जैसे हम लोग कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे, कॉन्वेक्स लेंस का काम है जो इमेज है उसको कहाँ पर लाना, रेटिना पर लाना। इस इमेज को कहाँ लाना, रेटिना पर लाना। और जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है उसको हम लोग जो है क्लियरली देख सकते हैं। एंड क्वेश्चन नंबर 5 में है, सेट सेकेंड में हम लोग कमेंट कर रहे थे सर आप जो है समझा दीजिए इसको भी, तो चलो समझाते हैं इसको भी। तो हमारे पास क्वेश्चन 5 है, तो हम लोग लिखेंगे आंसर 5। जो बैलेंस है, बैलेंसिंग ही तो करना है। सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, सी ए ओ एच का whole twice plus C O two, C O two reaction C O, C A C O three, C A C O three plus H two O, H two A liquid वगैरह गैस वगैरह जो भी दिया गया वो छोड़ो। और सेकेंड में है हमारे पास C H four, C H four and O two reaction C O two H two O, C O two plus H two O. फिर इसके बाद थर्ड में है, अ, बस यही है। हम्म, इन दोनों को जो है हम लोग बैलेंस करेंगे। तो देखो बैलेंस जब करेंगे तो सी ए ओ एच का वोल्टेज सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा हमारे पास जो देख पा रहे हैं सी ए, तो सी ए एक बार है यहाँ पर, ओ अच्छा सी, सी देखते हैं तो सी भी हमारे पास एक ही बार है, क्लियर है। ओ टू और ओ फोर, तो ओ थ्री फोर है और एच टू बैलेंस है, ऊपर तो बैलेंस है, ये हमारे पास बैलेंस है, ठीक है, ये जो हमारे पास बैलेंस है। बैलेंसिंग के अलावा कुछ और तो नहीं कहा था ना, तो ये हमारे पास बैलेंस है। हाँ, एंड, uh, यहाँ पर सी एक बार, सी एक बार, एच फोर, एच चार टाइम्स है, एच टू टाइम्स है। तो एक काम करते हैं कि इसमें 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो टू टू ज़ा four and two two four O four, clear. हाँ बैलेंस है, अब ये भी बैलेंस है। एंड देखो क्वेश्चन नंबर हमारे पास जो है ये 5 के बी पार्ट में है, 5 में बी पार्ट में है, write the names of reactant and product of the reaction. देखो यहाँ पर और give on example, second number give example thermal decomposition reaction only equation for reaction. देखो यहाँ पर इनका कहना क्या है, write the name of reactant, ठीक, write the name of reactant. तो यहाँ पर हम लोग 5 का ए पार्ट है ये, हम लिखेंगे आंसर 5 का बी पार्ट।
फाइव के बी पार्ट में है हमारे पास, बी पार्ट के फर्स्ट में है F E plus C U S O four reaction F E S O four plus C U. अब एक चीज यहाँ पर डिनोट करना आप लोग कि यहाँ पर हम लोग क्या-क्या बताएंगे, हम लोग बताने वाले हैं यहाँ पर कि names of reactant and product. तो रिएक्टेंट बताएंगे और प्रोडक्ट बताएंगे। तो रिएक्शन के इधर, रिएक्शन के इधर को हम लोग कहते हैं प्रोडक्ट, जो बनता है उसे कहते हैं प्रोडक्ट, और रिएक्शन के इधर वाले को हम लोग कहते हैं रिएक्टेंट। क्या कहते हैं? रिएक्टेंट। तो ये F E plus C U S O four क्या है? रिएक्टेंट, एंड ये क्या है? दोनों हमारे पास प्रोडक्ट है। एंड सेकेंड पार्ट में क्या कह रहा है, give one example of thermal decomposition. ठीक है, तो थर्मल डिकम्पोजिशन किसे कहते हैं? मतलब हम लोग जब किसी रिएक्शन में हीट करते हैं, हम लोग हीट करते हैं उसे थर्मल डिकम्पोजिशन कहते हैं। जैसे हम लोग, उम, सेकेंड पार्ट में, सेकेंड पार्ट में हमसे इनका कहना है कि जो आपका ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया है, मतलब आपका थर्मल डिकम्पोजिशन, तो यहाँ पर जिसमें से हीट निकले, ठीक है, जैसे आप लोग फॉर एग्जांपल सी ए ओ, ठीक, सोडा लाइम प्लस इसमें हम लोग अगर वाटर डाल देते हैं एच टू ओ, तो रिएक्शन हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये बनेगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस हीट, तो इसे हम लोग कहते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन। ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर सिक्स में है आईयूपीएसी नेम आप बताओगे, आईयूपीएसी नेम तो लिखोगे आंसर सिक्स। आंसर सिक्स में है आईयूपीएसी नेम, तो हमारे पास क्या है, C single bond C triple bond C H, फिर यहाँ पर, यहाँ पर तो नहीं होना चाहिए, यहाँ पर है क्योंकि बॉन्डिंग भी तो फोर होनी चाहिए यहाँ पर। हम्म, यहाँ पर हम लोग जब इसका नाम करेंगे तो ट्रिपल बॉन्ड होने पर हम लोग क्या कहते हैं, आइन। ट्रिपल बॉन्ड होने पर हम लोग क्या कहते हैं, आइन। ठीक है, तो नाम हमारे पास क्या हो जाएगा, देखो मेथ एथ प्रोप, तो हम लोग कहेंगे प्रोपाइन, प्रोपाइन। अगर आइन की बात करो तो आइन वन पर है, यहाँ पर वन कार्बन पे है, तो प्रोपाइन या प्रोपाइन वन। एंड यहाँ पर सेकेंड पार्ट में क्या है हमारे पास, सेकेंड पार्ट में है थ्री कार्बन है, तो one two three and C H O, और यहाँ पर एच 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 सब में एच एच है। यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर अल ग्रुप है हमारे पास, तो मेथ एथ प्रोप ब्यूट, तो हम लोग कहेंगे ब्यूटेनल। क्या कहेंगे हम लोग? ब्यूटेनल। और अल जो है वो वन पर है, तो हम लोग कह सकते हैं वन या वन, कोई बात नहीं। तो ये हमारे पास butanal. And question number next क्या है, आ, सिक्स का ए पार्ट बी पार्ट में है। Why do ionic compound have high melting points. तो यहाँ पर सिक्स का ये ए पार्ट है एंड सिक्स का बी पार्ट, तो हम लोग कहेंगे आंसर सिक्स और इसका बी पार्ट। बी पार्ट में क्या है, बी पार्ट में क्या है, आ, वाई डू आयनिक कंपाउंड्स, तो हम लोग हेडिंग डालेंगे आयनिक कंपाउंड्स, ठीक है, आयनिक कंपाउंड्स, आयनिक कंपाउंड्स। तो व्हाट इज आयनिक कंपाउंड्स? तो आयनिक कंपाउंड्स जब इसको मतलब इसमें हीट मेल्टिंग भी है, जैसे फॉर एग्जांपल NaCl है, NaCl को जब हम लोग हीट करेंगे तो इसके दो हम लोग पॉइंट देखेंगे, ठीक है, दो चार्ज देखेंगे, एक Na positive charge plus Cl negative charge, तो इसे कहते हैं आयनिक पॉइंट। फॉर एग्जांपल जैसे H2O है, इसको आयनिक पॉइंट कंपाउंड में हम लोग आयनिक कंपाउंड में लिखेंगे तो H positive plus OH negative, ठीक है, जैसे CaOH का होल टॉय, चलो बस इसी में आप लोग समझ गए हो, ठीक। तो ऐसे हम लोग आयनिक कंपाउंड, तो आयनिक कंपाउंड किसे कहते हैं, जब भी किसी कंपाउंड को, अ, जब भी किसी कंपाउंड को हम लोग आयनिक में डिफाइन करते हैं तो उसे आयनिक कंपाउंड कहते हैं हम लोग। एंड क्वेश्चन नंबर हमारे पास है seven, write notes on the following. तो नंबर वन क्या है हमारे पास, question number seven, question number seven में हेडिंग क्या है, नंबर एक हेडिंग डालोगे आप लोग, अ, सटरेट एंड सट, सटरेट एंड अनसटरेट, अनसटरेटेड। अब देखो सटरेटेड एंड अनसटरेटेड किसे कहते हैं, जो यदि किसी कंपाउंड में सिंगल बॉन्ड हो तो उसे हम लोग कहते हैं सैचुरेटेड, एंड अगर double bonding and triple bonding हो तो उसे कहते हैं हम लोग अनसैचुरेटेड। जैसे इसे हम लोग कहेंगे अनसैचुरेटेड क्योंकि यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, इसे सैचुरेटेड कहेंगे क्योंकि ये हमारे पास सिंगल बॉन्ड है। तो किसी भी कंपाउंड में अगर सिंगल बॉन्ड हो, अगर कोई भी कंपाउंड सिंगल बॉन्ड द्वारा ही वो ओके हो जाए तो उसे हम लोग कहते हैं सैचुरेटेड। बट अगर डबल बॉन्डिंग या ट्रिपल बॉन्ड से वो, आ, क्लियर हो जाए तो उसे हम लोग कहते हैं अनसैचुरेटेड। क्लियर। और कोरोशन जो है ये तो हम आपको पीछे के वीडियो में हम बता चुके हैं, कोई भी मेटल हो अगर वो ऑक्सीजन के स-, ऑक्सीजन के, अ, ऑक्सीजन या मान लो कि हाँ वो ऑक्सीजन ही अधिकतर हम लोग जानते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन के संपर्क, अगर ऑक्सीजन के संपर्क में आ जाए या नमी के संपर्क में आ जाए तो वो फिर धीरे धीरे रियून्ड होने लगती है, नष्ट होने लगती है, ठीक, खराब होने लगती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कोरोशन कहते हैं। ठीक, फिर इसके बाद है प्रीपिएशन रिएक्शन। अब देखो प्री, प्रीसिपी, आ, प्रीसिपिटेशन रिएक्शन, ठीक है, तो प्रीसिपिटेशन रिएक्शन क्या है, का मतलब है जब भी कोई रिएक्शन हो उसमें अगर एक प्रोडक्ट नीचे बैठ जाए तो उसे कहते हैं प्रीसिपिटेशन रिएक्शन। इसके लिए फॉर एग्जांपल ये ले लेना, F E C U S O four plus F E S O four plus C U. देखो यहाँ पर सी यू जो है ये नीचे की ओर बैठ रहा है, इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं प्रीसिपिटेशन रिएक्शन। कोई भी रिएक्शन हो, अगर कोई भी एक मेटल अगर नीचे की ओर बैठती है तो उसे हम लोग कहते हैं प्रीसिपिटेशन रिएक्शन। ठीक, एंड इसका और में क्या है, write a property, property of plaster of Paris in its two application. तो write a property of plaster of Paris, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस के कोई भी आप लोग, अ, प्रॉपर्टीज बताओगे तो है। हम्म, अब ध्यान रखना कि प्रॉपर्टीज, अ, प्लास्टर ऑफ पेरिस के प्रॉपर्टीज क्या है एंड इसका एप्लीकेशन क्या है। तो आपको बता दें कि प्रॉपर्टीज जो है, अ, एक तो इसका कलर वाइट है, प्रॉपर्टीज में इसका एक तो कलर जो है ये वाइट है, एंड, अ, प्लास्टर ऑफ पेरिस से हम लोग जो है जिप्सम भी बनाते हैं। ठीक, दो इसके प्रॉपर्टीज हो गए। और दो इसके एप्लीकेशन क्या है, एप्लीकेशन जैसे फॉर एग्जांपल जो हम लोग, अ, हमारा सैड है, सैड को एकदम चिकना बनाने में इसका हम लोग यूज़ करते हैं। और इसके बाद जो फ्लावर है, फ्लावर के जो गमले वगैरह होते हैं इसको भी बनाने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का हम लोग यूज़ करते हैं। एंड जो हमारे वाल्स वगैरह होते हैं, दीवार, इसको चिकनाई लाने में भी इसका प्रयोग करते हैं। एंड छतों में जो हमारे सैडेड है, सैड में अगर छतों में अगर हम लोग, अ, कोई डिज़ाइन वगैरह तैयार करते हैं तो इसमें यूज़ करते हैं। डॉक्टर इसका यूज जो है, अ, कोई भी जैसे वॉन वगैरह अगर हम लोग टूट जाए तो वहाँ पर प्लास्टर के यूज़ में ये करते हैं। ठीक है, इसके बाद, अ, क्वेश्चन नंबर अब है आपका what do you understand by base and acids. तो बेस एंड एसिड आप लोग तो क्लियर जानते ही हो। अगर कोई भी, उम, कोई भी कंपाउंड हो, कोई भी कंपाउंड हो, अगर उस कंपाउंड को हम लोग एच पॉजिटिव में तोड़ें, एच पॉजिटिव में तोड़े, तोड़े तो उसको हम लोग एसिड कहते हैं। अगर ओ एच नेगेटिव में तोड़ते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं बेस। समझो कोई भी कंपाउंड हो, कोई भी कंपाउंड हो, उसमें अगर हम लोग वाटर मिला दे या वाटर के साथ रिएक्शन हो जाए या वाटरलियन हो जाए, तो अगर एच पॉजिटिव दे दे वो, तो उसे हम लोग एसिड कहेंगे। अगर वही कंपाउंड अगर ओ एच नेगेटिव दे दे तो उसे हम लोग बेस कहेंगे, बेस कहेंगे, ठीक है। अ, right to application of pH in daily life. तो पीएच जो है, पीएच के लिए जैसे डेली पीएच के लिए शायद हम पीछे की वीडियो बता चुके हैं pH, pH in daily life. हम्म, एक बार रीचेक कर लेते हैं, हमें लग रहा है कि पीछे के सेट में हम बता चुके हैं। सेट गैल्वेनोमीटर वगैरह, वाट मेंडल्स नियम। चलो पीएच के यूजेस जो है, तो डेली लाइफ में पीएच के यूजेस क्या है? जैसे ह्यूमन बॉडीज के लिए पीएच बहुत ही नीडेड है, बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि पीएच से ही जैसे कोई भी ह्यूमन बॉडी हो, ह्यूमन बॉडी जो है उसका जो पीएच है वो 7.8 के बीच जो है वर्किंग करता है, इसलिए पीएच बहुत ही नीडेड है। एंड जो तीत के लिए, तीत के लिए भी पीएच बहुत नीडेड है ह्यूमन बॉडी में, because क्योंकि तीत के जो पीएच, पीएच वैल्यू है वो 5.6 के बीच वर्किंग करते हैं ना, तो इसीलिए पीएच हमारे बॉडी के लिए बहुत ही यूजेस है डेली लाइफ के लिए। एंड, uh, जो फिशेस है, म-, मछलियाँ है, फिश है, उनके लिए भी पी-, अ, पीएच बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर वाटर का पीएच अगर अप डाउन हो जाए तब भी जो फिशेस है ये जीवित नहीं रह सकती है, हाँ, कभी इसकी डेथ ना हो जाए। अब देखो क्वेश्चन नंबर आपका, हम्म, question number 8, what it, what it nutrition, what it nutrition. तो न्यूट्रिशन क्या है? तो आप लोग हेडिंग डालोगे nutrition. Question number 8, question number 8, इनका कहना है व्हाट इज न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन, तो न्यूट्रिशन क्या है? तो आपको बता दे कि न्यूट्रिशन जो है, जो भी हम लोग फूड ग्रहण करते हैं ना, खाते हैं हम लोग, फूड खाते हैं, जो भी हम लोग, अ, खाना खाते हैं, उस खाना को जो है डाइजिंग करना, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूट्रिशन, ठीक। तो जो भी हम लोग फूड यूज करते हैं, कोई भी फूड हो, जो भी फूड हम लोग यूज करते हैं, उस फूड को डाइज करना, उस फूड का डाइजेशन ही न्यूट्रिशन हम लोग कहते हैं उसको, ठीक है।
And describe autotrophic and heterotrophic which suitable example. कुछ ये फिर मिस मतलब <laughs> ये हमने टाइप वो प्रिंट कराया था ना, तो कुछ इसमें शायद मिस्टेक है, मतलब मिस्टेक नहीं है कि ब्लर है उसमें, समझ में नहीं आ रहा, तो यहीं से पढ़ रहे हैं। व्हाट इज न्यूट्रिशन तो क्लियर हो गया। Describe autotrophic and heterotrophic with suitable example, ठीक, विद सुटेबल एग्जाम्पल। तो ऑटोट्रॉफिक एंड हेट्रोफिक इसके एग्जाम्पल ही तो हैं। हाँ ठीक है। अब एक चीज है रखना कि यहाँ पर ऑटोट्रॉफिक क्या है, जो भी प्लांट या जो भी, जो भी प्लांट अपना फूड जो है सेल्फ ही अगर बना ले, उसे हम लोग कहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉफिक। क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉफिक। जो भी प्लांट अपना फूड जो है स्वयं बना ले उसे ऑटोट्रॉफिक कहते हैं। कोई प्लांट हो अपना फूड जो है स्वयं बना लेते वो, ठीक है, उसे कहते हैं ऑटोट्रॉफिक। और जो ऑटोट्रॉफिक पर डिपेंड हो, जो ऑटोट्रॉपिक पर डिपेंड हो उसे कहते हैं हेट्रोफिक। ऑटोट्रॉपिक पे एनी प्लांट, कोई प्लांट जो है ऑटोट्रॉपिक है, बट जो ह्यूमन है, डॉग्स है, लायंस है, इसके बाद आपका टाइगर्स वगैरह है, ईटीसी, मतलब सभी जो है ये क्या होता है, हेट्रोफिक। क्यों? क्योंकि ये जो डिपेंड है किस पर, ऑटोट्रॉपिक पर डिपेंड है, ठीक है। Draw a well label diagram of longitudinal section of flower. देखो फ्लावर के बारे में से पीछे पूछा गया था हमने, उस पर तो आपको क्लियर नहीं कराया, तो इसमें क्लियर करा रहा है, ठीक है। अभी तो describe the process of sex determined human beings. चलो तो फिर इसने को शॉर्ट कर लो, फिर हम उसको ही बताते हैं। जो सेट टू में यही क्वेश्चन था आपका, सेट टू में भी क्या है इसमें, draw a well label diagram of longitudinal section of flower, describe, describe various flower organs. तो यहाँ पर जो है सबसे पहले तो आप लोग स्ट्रक्चर बनाओगे तो यूँ स्ट्रक्चर बना लोगे, ठीक है। और स्ट्रक्चर में आप लोग एक चीज ध्यान रखना कि ये होता है आपका पेडिसेल। पेडिसेल क्या है, ये पेडिसेल इसे कहते हैं जहां पर जैसे फॉर एग्जांपल गुलाब हम लोग किसी को प्रपोज करते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल दे रहे हैं, ठीक है, आप लोग या किसी को हम लोग गुलाब देते ही हैं, ठीक, कोई ज़रूरी नहीं है कि अपने किसी को भी हम लोग अपने प्रियता को छोड़कर, जो हमारे प्रियता होते हैं, लवर होते हैं, उनको छोड़कर हम किसी और को भी गुलाब दे सकते हैं जो हमें अच्छे लगते हो। तो जब हम लोग जिस चीज़ को, जिस फ्लावर के जिस हिस्से वाले को हम लोग कैच करते हैं ना, उस वाले को हम लोग पेडिसेल कहते हैं। उस वाले को हम लोग क्या कहते हैं, पेडिसेल कहते हैं। क्लियर ना, ये क्लियर है ना?
पिक्चरों में तो देखते ही हो आप लोग, पिक्चरों में देखते हो ना, जब, अ, कोई भी एक हीरो हीरोइन को प्रपोज करता हो तो जब जिस फूल को जहाँ पर वो पकड़ता है उस वाले हिस्से को हम लोग क्या कहते हैं, पेडिसेल कहते हैं। पेडिसेल के जस्ट अपर में, पेडिसेल के जस्ट अपर में क्या है, रेसी, रेसिप्टेकल। रेसिप्टेकल क्या है, ये हमारे पास रेसिप्टेकल है। रेसिप्टेकल का मीन्स रेसिप्टेकल जहाँ पर फ्लावर जो है सिटिंग करती है, सिटिंग का मतलब है बैठती है, जहाँ पर जो फ्लावर है सिट करती है, बैठती है, उस पैलेस को हम लोग क्या कहते हैं, उसको कहते हैं रिसिप्टेकल। हाँ, उसको हम लोग क्या कहते हैं, रिसिप्टेकल। इसके अलावा जो सेपल है इसे कहते हैं सेपल। सेपल किसे कहते हैं जानते हो? सेपल जब पुष्प जो है, जो हमारे पास फ्लावर है, फ्लावर अगर मान लो कि स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में कली के रूप में होती है ना, कली के रूप में, जब कली के रूप में होती है तो उसके चारों ओर देखना ग्रीन ग्रीन पत्तियाँ टाइप की होती है, लीफ टाइप की होती है ना, उसके अंदर से जो फ्लावर निकलती है उसके अंदर से, तो वो वाले हिस्से को हम लोग क्या कहते हैं, उस वाले पार्ट्स को हम लोग कहते हैं सेपल। यही सेपल बाद में ऐसे हरे कुछ खिलने के बाद फूल यहाँ पर जो है, फ्लावर जो है यहाँ पर खिलने लगती है, ठीक है। फिर से एक बार समझो, आप लोग समझने की कोशिश करना कि जैसे फॉर एग्जांपल अभी फूल की स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग में ऐसे कली के रूप में होती है, ठीक, ऐसे कली के रूप में होती है, और इसके चारों ओर, ठीक है, चारों ओर जो, अ, लीफ टाइप की होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, सेपल कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग, सेपल। और यही सेपल जो है जब, उम, फ्लावर जो है खिलने लगती है तो यही सेपल बाद में इस प्रकार से, मतलब ये फ्लावर के सेफ्टी कवर, सेफ्टी कवर है, ये सेफ्टी कवर है, ये, ये सेफ्टी कवर है स्टार्टिंग के समय, ठीक है। और इसके बाद है इसी सेपल को, सेपल के बाद ये हमारे पास ये जो कभी-कभी हम लोग कॉलिंग करते हैं किसी से और एक फ्लावर हाथ में ले लेते हैं, तो बात कॉलिंग करते करते बात करते करते उसके जो हमारे पास पेटल्स हैं उसके पेटल को तोड़ते रहते हैं, इसे पेटल को तोड़ते रहते हैं। समझ गए ना आप लोग कौन किस वाले भाग की बात कर रहे हैं। जो गुलाब है आपका, रोज है, रोज के जो साइड में जो ना पत्ती पत्ती होती है, लीप लीप होती है, ठीक है, बहुत सारे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पेटल्स। उसे क्या कहते हैं हम लोग, पेटल्स। पेटल्स का वर्किंग क्या है, सेपल का वर्किंग है, अ, पूरे फ्लावर को सेफ्टी करना, ठीक है। और रिसिप्टेकल का वर्किंग है कि, अ, फ्लावर को अपने ऊपर बैठने देना, और पेडिसल जो है इसको, इसको भी सेफ्टी मतलब पकड़ने के लिए जो भी है, इसका ज़्यादा कुछ वर्किंग नहीं है। अब, उम, पेटल्स क्या है, पेटल्स जो है जो भी हमारे, अ, अट्रैक्टिव, किसी को भी अट्रैक्टिव करना है, अट्रैक्टिव मतलब यहाँ से ही जो हमारे पास जो भी सुगंध है ना इसी से आती है, मतलब स्मेल जो, जो है ये तो पेटल्स है, हाँ, तो पेटल एक को, एक को हम लोग कहते हैं पेटल और टोटल को कहते हैं पेटल्स, ठीक, टोटल को कहते हैं हम लोग पेटल्स। इसके बाद हमारे पास ये जो हमारे पास देख रहे हो ना, ये लाइनिंग लाइनिंग देख रहे हो ना, ये सब, ये सब, ये सब क्या है, फिलामेंट। ये सब क्या है, फिलामेंट। फिलामेंट के अपर में होता है एंथर, फिलामेंट के अपर में क्या होता है, एंथर, ठीक है।
एंथर में एंथर के छोटे छोटे कण होते हैं। एंथर में जो है एंथर के छोटे छोटे कण होते हैं। वो छोटे छोटे कण जो है ना, इन दोनों पार्ट्स को हम लोग कहते हैं स्टेमन। स्टेमन का मतलब होता है जैसे हम लोग कहते हैं female parts and, uh, male parts, तो ये हमारे पास मेल पार्ट्स है। जो फ्लावर है, फ्लावर के ये मेल पार्ट्स है दोनों के दोनों, एंथर एंड फिलामेंट। यहाँ पर फिलामेंट जो है, फिलामेंट वर्किंग है एंथर को अपने ऊपर रखना, और एंथर का काम है एंथर के अंदर जो है वो मॉलिक्यूलस होते हैं उसमें छोटे छोटे, ठीक है, छोटे छोटे मॉलिक्यूलस होते हैं, कण होते हैं। उस कण को क्या करना होता है, उस कण से यही कण फिर ये जो फ्लावर के ये जो हमारे पास स्टिग्मा है, स्टिग्मा में वही कण जाते हैं, जाने के बाद वही कण इसके अंदर जाते हैं, अंदर एंट्री करते हैं। एंट्री करने के बाद ये हमारे पास क्या है, ओवरी। ओवरी में होता है हमारे पास सेक्सुअल, ठीक है। उस सेक्सुअल के दौरान यहाँ पर पुष्प, यहाँ पर फ्लावर में फ्लावर, फ्रूट ये सब बनने लगते हैं, ठीक है। ये सब इन दोनों की वजह से ये हमारे पास है, अ, फीमे-, मेल पार्ट्स एंड ये जो हमारे ती-, ये तीनों तीनों है, ये हमारे पास स्टा-, ये हमारे पास स्टिग्मा है, ये हमारे पास स्टाइल है एंड ये ओवरी है, ठीक। ये तीनों पार्ट जो है ये क्या है, कार्पेल है। कार्पेल का मतलब है ये फीमेल पार्ट्स है, ये क्या है, फीमेल पार्ट्स है। तो क्लियर हो गया ना। अब आगे देखो, आगे क्या है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 10 में describe the process of sex determination in human beings of, uh, detail. तो समझना यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 में क्या है। क्वेश्चन नंबर 10 तो हम लिखेंगे आंसर जो 10 है, आंसर 10 में है हमारे पास, अ, यहाँ पर है describe the process of sex determined in human beings. तो यहाँ पर आपको बता दे कि process of, process of sex determination, determination, sex determination in human beings, in human beings. आपको बता दें ह्यूमन बीइंग्स में जो सेक्स डिटर्मिनेशन है इसको हम लोग कैसे पता लगाते हैं कि कब, अ, जो है सन का वार्न हो, कब जो है डॉटर की वार्निंग हो, मतलब कब पुत्र उत्पन्न हो, लड़का उत्पन्न हो, कब लड़की उत्पन्न हो, ठीक, कब लड़की होती है, कब पुत्र लड़का होता है, तो उसे कहते हैं process of sex determination in human beings. अब यहाँ पर जो है आपको बता दें कि यहाँ पर जो है हम लोग क्रोमोसोम ऑटोसोम से ही हमारे लिए वर्किंग करता है। यहाँ पर क्रोमोसोम ऑटोसोम्स ही हमारे लिए, तो क्रोमोसोम जो है हम लोग जानते हैं हमारे बॉडीज में टोटल जो है, अ, 46 है, यानी पेयर की बात कर 23 पेयर है। तो 23 पेयर में हम लोग जानते हैं कि जो फीमेल बॉडी है, फीमेल बॉडी में जो क्रोमोसोम है वो एक्स एंड एक्स है, एंड जो मेल बॉडी है, मेल के बॉडी में क्रोमोसोम एक्स एंड वाई है। बट ये हमारे पास, अ, twenty three, twenty three, twenty three, twenty three equals to forty six, ये twenty three, twenty three, twenty three plus twenty three equals to forty six, but only one chromosome he working करता है यहाँ पर, वन क्रोमोसोम, यानी जो ट्वेंटी टू ऑटोसोम्स है वो तो सुटेबल है, ठीक है, बट जो वन क्रोमोसोम्स है यही वर्किंग करता है। जैसे आप लोगों को बता दें, जैसे यक्स और यक्स, ये हमारे यक्स और वाई, यक्स एंड वाई ये मेल बॉडी है, एंड एक्स एंड यक्स, जब यक्स और यक्स के बीच सेक्स करने से यहाँ पर उत्पन्न होता है यक्स एंड एक्स, मतलब हम लोग कहेंगे यहाँ पर उत्पन्न होती है, क्या होती है, पुत-, मतलब डॉटर, तो यहाँ पर क्या बनती है, डॉटर बनती है, ठीक है। एंड अगर फीमेल का वाई और सॉरी मेल का वाई और फीमेल का यक्स अगर आपस में सेक्स सेक्सुअल हो जाए तो यहाँ पर एक्स एंड वाई इससे उत्पन्न होता है सन। तो अगर बात करें बेटा की तो लड़का की, लड़का कैसे बनता है, लड़का बनता है जो अगर मेल का वाई और फीमेल का यक्स मिल जाए तो वहां पर बनेगा लड़का, एंड मेल का यक्स और फीमेल का यक्स मिल जाए तो वहां बनेंगी लड़की। तो ऐसे हम लोग process of sex determination in human body, human beings के बारे में हम लोग समझ सकते हैं। आगे क्वेश्चन क्या है, आगे क्वेश्चन है, अ, इलेवन में, अ, with the help of label diagram explain the general scheme, ये तो है। हम्म, तो with the help label diagram explain the general scheme, अ, फिर क्या है ये, चलो, how nervous impulse travel in the body, ठीक है, ट्रेवल इन द बॉडी, तो ये तो स-, आपको शायद पीछे आप लोग देख चुके हो, अ, सेट टू में आप लोग इसको देख चुके हो। फिर है describe human male product system with diagram, ठीक है, तो आपको बता दें कि, अ, इसके शायद, चलो इसको बता देते हैं, बता देते हैं, फिर इसको बताते हैं, प्लीज स्क्रीनशॉट करो। है इसके इलेवन के और में है describe human male reproductive system with diagram. तो इसके डायग्राम को बनाना है मेल ह्यूमन, हाँ, तो इसके डायग्राम को आप लोग इस प्रकार से वॉच कर सकते हो, इस प्रकार से आप लोग देख सकते हो, ठीक, इसके जो डायग्राम है इस प्रकार से आप लोग देख सकते हो, हाँ। एंड आपको बता दें कि यहाँ पर जो डायग्राम का सबसे मेन पार्ट्स है वो हमारे पास है टेस्टिस। ये हमारे पास टेस्टिस है, ये मेल डायग्राम है। मेल में आपको बता दें कि सबसे जो मेन पार्ट्स है वो हमारे पास टेस्टिस। टेस्टिस के जो इससे किससे ये ऐड है, किस सेक्शन से, तो हम लोग कहेंगे स्क्रोटम, स्क्रोटम से ऐड, ऐड है। तो टेस्टिस में, टेस्टिस में जो है यही जो हम लोग देखते हैं वाइट वाइट जो मेल है ना, मेल वाले तो जो मेल हमारे स्टूडेंट्स है उसको जब पता ही है उन लोगों को, ठीक है। जो हम लोगों के बॉडी से जो टॉयलेट पाथ है, टॉयलेट मार्ग से एक वाइट कलर का जो वाटर टाइप की निकलती है, उसे हम लोग वाटर टाइप का निकलता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे ही कहते हैं हम लोग टेस्टिस, जो कि यहाँ पर बनता है, ठीक है। तो उसी टेस्टिस, तो टेस्टिस जो है इस वाले पार्ट्स को टेस्टिस कहते हैं हमारे पास। और इसके बाद टेस्टिस जो कहाँ पर है वो हमारे पास स्क्रोटम में है, ठीक है। स्क्रोटम किस, इसके बाद एक देखो ये कुछ नली टाइप की गई है, इस नली को हम लोग कहते हैं वास डिफरेंस। वास डिफरेंस जो है ये किससे ऐड है, ये देखो पूरा का पूरा यहाँ पर ऐड है, मतलब हम लोग कहेंगे प्रोस्टेटिक ग्लैंड से। तो प्रोस्टेटिक ग्लैंड जो है हम लोगों को यहाँ पर है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है ये मेल का, ये भी एक हार्मोन्स यहाँ पर एक प्रोस्टेट हार्मोन्स जो है यहीं पर बनता है, ठीक है। प्रोस्टेटिक ग्लैंड में प्रोस्टेटिक हार्मोन्स बनता है। अगर इस हार्मोन्स की कमी आ जाए तो कभी-कभी जो मतलब लड़का लड़की जो है संतान जो है ये, ये नहीं होते किसी किसी में। तो ये यहाँ पर प्रोस्टेट ग्लैंड्स होना बहुत जरूरी है, और प्रोस्टेट ग्लैंड्स होने के बावजूद वो प्रोस्टेट ग्रंथि होना बहुत जरूरी है, ठीक है। प्रोस्टेट ग्रंथि होना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पर समझना आप लोग कि यहाँ से फिर यहाँ से हमारा जो यहाँ पर ये कनेक्शन है प्रोस्टेट ग्लैंड से, ये, ये जो हमारे पास एक वायर टाइप का देख रहे हो, ये, ये इसे हम लोग कहते हैं यूरेटर, इसे हम लोग क्या कहते हैं यूरेटर। और ये जो हमारे पास बाल्ब है, दो बाल्ब के तरीके से है, इसे कहते हैं हम लोग सेमिनल वेसिकल, ठीक है, सेमिनल वेसिकल। ये हमारा ये होता है पूरा का पूरा है हमारा है पेनिस, और पेनिस के अंदर जहां से टॉयलेट निकलता है उसे हम लोग कहते हैं यूरेथ्रा, उसे हम लोग क्या कहते हैं यूरेथ्रा, ठीक है। तो ये जो है मेल ह्यूमन बॉडी के जो पार्ट्स हैं, ठीक है, इसके मेल ह्यूमन बॉडी के पार्ट्स है जो कि ज़्यादा तो ऐसे कम पूछा जाता है, किसी किसी में दो ही सात सेवन सेट है, सेवन सेट में दो ही क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक मेल के लिए और एक फीमेल के लिए। तो आगे फीमेल का स्ट्रक्चर बताएंगे, और जब फीमेल का स्ट्रक्चर बताएंगे तब मेल और फीमेल दोनों के स्ट्रक्चर बता के हम लोग कंप्लीटली वहां पर एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि वहां पर फिर हम लोग इससे कंपेयर भी करेंगे वहां पर, ठीक है। तो सेवन set 5 में, तो set 5 में जरूर मिलना, क्योंकि set 5 में जो है हम लोग मेल एंड फीमेल दोनों के, यहाँ पर तो केवल हमने नॉर्मल पार्ट्स लिए हैं, टेस्टिस लिए हैं हमने, टेस्टिस लिए हैं, स्क्रोटम लिए हम लोगों ने, वास डिफरेंस ले लिया हमने, सेमिनल वेसिकल ले लिया हम लोगों ने, यूरेटर ले लिया हम लोगों ने, और प्रोस्टेटिक ग्लैंड ले लिया हम लोगों ने, पेनिस ले लिया। इसके बाद और भी जो पार्ट्स है, ठीक है, टॉयलेट कैसे बनता है, टॉयलेट कैसे निकलता है, इसके बाद जो वाइट, जो वाइट पदार्थ, वाइट जैसे जो वाइट वाइट कलर के जो भी हमारे शरीर से निकलते हैं वो कैसे निकलते, क्यों निकलते, कब निकलते, कैसे संतान की उत्पत्ति होते हैं, ये सब हम जो है उस वाले दोनों में मिलाकर हम आपको एक्सप्लेन जरूर करेंगे, ठीक है। उसमें तो सेट पाँच में जरूर मिलना, क्योंकि सेट तीन को यहीं पर हम लोग फिनिश करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद जय भारत। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हर एक सेट में मिलते जरूर रहिए। कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो, क्लियर करते रहिए। Take screenshot.